लहजा को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। लहजा को इंग्लिश में आप Accent या Dialect कह सकते हैं। Accent या Dialect यानी कि जो लहजा होता है एक अलग तरीके के या अलग जगह के लोग अलग तरीके से बातों को बोलते हैं या उनको बोलने का एक अलग लहजा होता है, तो उस लहजा को आप Accent या Dialect कह सकते हैं। और जैसे कई बार हम कहते हैं कि उसने गुस्से के लहजे में ऐसा कहा या उसका लहजा जो है वो प्यार भरा था या गुस्से वाला था, तो उस लहजे को आप tone कह सकते हैं, T O N E tone। यानी कि जैसे अमेरिका के लोग अलग तरीके से भाषा को बोलते हैं तो उसको आप अमेरिकन Accent या Dialect कह सकते हैं, या इंडिया के लोग अलग तरीके से बोलते हैं तो उसको Accent कह सकते हैं। तो ये वाला जो लहजा है इसको आप Accent या Dialect कहेंगे। और जो गुस्से वाला या प्यार से या थोड़ा नखरे से वो वाला जो लहजा होता है उसको tone कह सकते हैं आप। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वह आकर्षक फ्रेंच लहजे में अंग्रेजी बोलती थी तो आप कह सकते हैं she spoke English in a charming French accent. She spoke English with a charming French accent. या अगर आप ये कहना चाहें कि जब वह मुझसे बात कर रही थी तो उसका लहजा रूखा था या थोड़ा रूड था, यानी उसकी जो tone है वो थोड़ी रूखी थी, तो आप कह सकते हैं when she was talking to me her tone was rude. When she was talking to me her tone was rude.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।